देखिए, मैं बहुत जल्दी जल्दी एक वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है? और आप सबको जैसे कि थंबनेल में ही पता लग गया होगा कि मैं वीडियो किस मैटर में बना रहा हूँ। गाइस, सच में ना आज मैं एकदम शॉक्ड रह गया। और शॉक्ड रहने का मतलब मेरा ये था कि मैंने आज ना विड्रॉल किया था पैसे अपने फंड जो थे हमारे कोटक न्यू में, उससे मैंने कुछ फंड विड्रॉल किया था। जैसे कि मैं आपको बताया, मैं हर महीने कुछ ना कुछ पैसा अपना टेन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड या फिफ्टीन थाउजेंड जो भी हमारा प्रॉफिट होता है उसको मैं विड्रॉल करते जाता हूँ, ठीक है। तो आज ना मैं एकदम शॉक्ड रह गया, आप यकीन नहीं करेंगे गाइस, इतना जल्दी फंड विड्रॉल मैंने पहली बार देखा है। मैं अपने ना, आप यकीन नहीं करेंगे, मैं जीरोधा यूज कर चुका हूँ, अपस्टॉक यूज कर चुका हूँ, भाई पैसा यूज कर चुका हूँ, और तो और मतलब एक दो प्राइम जो नॉर्मल एप्लीकेशन वो भी यूज कर चुका हूँ, लेकिन इसमें इतना जल्दी फंड विड्रॉल होना एक Amezing है। मतलब आप समझ रहे हैं गाइस, सिर्फ दो घंटे में Demat अकाउंट से सिर्फ दो घंटे में फंड विड्रॉल हो गया। ये मतलब आज मुझे अचानक अचंभित हो गया मैं, ठीक है। कैसे? सच में आप, आप ना, आप बस एक, एक लाइव देख लीजिए, मैं आपको सिर्फ एक लाइव दिखा रहा हूँ। मैं आपसे, आप सोचेंगे कि मैं ऐसी बातें कर रहा हूँ, कुछ भी वीडियो बना रहा हूँ, बस मैं आपको जस्ट एक लाइव दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप देखिए तब यकीन करिएगा मैं क्यों कोटक न्यू को पसंद करता हूँ। है इसमें कोई, मतलब कोई ना कोई कमी है जो बीच में आई थी, मैं उससे डिसएग्री नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। हुआ था बीच में इसका सिस्टम हैंग हुआ था, जो कि प्रॉब्लम आई थी, लेकिन सच में ना गाइज एक बात बता दूं, न्यू यूजर के लिए या जो मार्केट में नए लोग आए हुए हैं ना, उनके लिए तो आप ये मानो ये एक रामबाण है। रामबाण का मतलब समझ रहे हैं आप कि अगर एक नॉर्मल जो ट्रेडर है, अगर एक लाट में ट्रेडिंग करता है, एक लाट सिर्फ जीरोधा या अपस्टॉक या किसी और भी कई प्लेटफॉर्म है, ओनली एक लाट में अगर वो ट्रेडिंग करता है तो उसको लगते हैं फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव पैसे। निफ्टी, बैंक निफ्टी में अगर वो एक लॉट में ट्रेडिंग करता है तो उसको पचास से पचपन रुपए लगते हैं एक लॉट में खरीदने और बेचने का। लेकिन, लेकिन इसमें जो कोटक न्यू है, अगर आपके पास फंड है टेन थाउजेंड और अगर आप एक नॉर्मल आर्डर लगा करके इंट्राडे ट्रेड करते हैं तो आपको जो चार्जेस है वो सिर्फ, आप यकीन नहीं करेंगे कि अगर आपने सौ रुपये बना लिया ना, सौ रुपये दो ट्रेड में बना लो, आप तीन ट्रेड में बना लो, अगर आपने सौ रुपये प्रॉफिट कमा लिया ना तो आपके अकाउंट में नाइन्टी टू एट्टी रुपये आपके अकाउंट में आएंगे।
आप इस बात को मेरी नोट करके रखिए। आपको अगर यकीन नहीं है तो मैं लाइव ट्रेड करके आपको एक एक लाट में दिखा दूंगा। मैं आपको अपनी समरी दिखा सकता हूँ, जो मेरा रात नाइट का जो बिल आता है ना, मैं उसको दिखा सकता हूँ कि मेरा जो ट्रेडिंग चार्ज है एक लाट का कितना लगा है, ठीक है। ओके, ये तो बात हुई जीरो ब्रोकरेज वाली। अभी मैं दिखाता हूँ आपको फंड। गाइस सच में ना मैं गजब, आज मैं शॉक्ड रह गया। फंड कितना जल्दी Demat अकाउंट से क्या इतना जल्दी Seving अकाउंट में आ सकता है, मैं आपको दिखाता हूँ। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए मेरा फंड है, आज मैंने फंड विड्रॉल के लिए डाला हुआ था, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखते हैं डिपॉजिट और विड्रॉल है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर विड्रॉल में क्लिक करता हूँ तो यहाँ मैंने फंड विड्रॉल के लिए डाला था। यहाँ पर देखिए सबसे नीचे देखिए विड्रॉल स्टेटस में देखिए, विड्रॉल स्टेट, स्टेटस में देखिए टू जनवरी 2.41 पीएम, मतलब दो बज के इकतालीस मिनट में मैंने इनिशिएट किया था विड्रॉल के लिए, ठीक है। मैंने विड्रॉल के लिए इनिशिएट किया था और इसने इन प्रोसेस जो दिखाया ना गाइस, इन प्रोसेस दिखाया पे आउट ग्यारह हज़ार जो भी मैंने डाला था दो जनवरी पाँच बज के चौंतीस मिनट पीएम पर इसने मेरा मतलब पैसा, आप यहाँ से एक कैलकुलेशन करिए कितने घंटे लगा है मेरे अकाउंट में फंड आने में। और ये तो यहाँ तो देख आप छोड़िए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पर देखिए मेरा एक्सिस बैंक है जो प्राइमरी अकाउंट है मेरा, एक्सिस बैंक से ये लिंकअप है मेरा। मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ जो मेरा मैसेज आया है, आप ये मैसेज देखिए, ठीक है। आप इस मैसेज को देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर देखिए I N R eleven thousand one hundred credit to account number जो भी है, दो आज का डेट है, ठीक है, और मतलब एट आठ मतलब आठ बजे, ठीक है। N E F T Kotak जो भी सिक्योरिटी फलाना, ये जो आप पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लो, ठीक है। ये आप यहाँ पर पढ़ लीजिए, ये इसने क्रेडिट कर दिया। आप सच में ना शॉक्ड रह जाओगे, मतलब इतना फास्ट प्रोसेसिंग मैं किसी भी, किसी भी Demat अकाउंट की नहीं देखा हूँ, <coughs> ठीक है। तो मैं क्यों, मैं क्यों कोटक न्यू में वीडियो बनाता हूँ, आप सबको अभी ये पता होना चाहिए, ठीक है। कोटक न्यू का वीडियो बनाने का मेरा मेन पर्पज क्या है, क्यों बार-बार मैं लोगों को ये बोलता हूँ कि कोटक न्यू में ही ट्रेडिंग करिए, उसका रीज़न है गाइज। देखिए एप्लीकेशन हैंग होना, किसी भी सॉफ्टवेयर में कोई कमी आना, वो हर एक चीज़ में होता है। कोटक न्यू में ही बस नहीं हो रहा है, वो हर एक एप्लीकेशन में मैंने भुक्त, भुक्तभोगी, मैं खुद का भुक्तभोगी हूँ, ठीक है। ये यहाँ तक ये हुआ है कि अगर आपने सवा नौ बजे सौदा सॉरी गाइस, आपने सवा नौ बजे अगर आप सौदा डाल दिए हो तो आप निकल नहीं पाए हो तीन बज के तीस मिनट तक, ऐसा भी दिन आया हुआ है दूसरे एप्लीकेशन, ठीक है। तो प्लीज़ आप ये दोष मत दीजिए किसी एप्लीकेशन को। और दोष देना, देखिए अगर आप अपने फंड की साइज, अगर अपने लॉट की साइज आपका ठीक है तो आपका एप्लीकेशन कुछ नहीं बिगाड़ सकता, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना, ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ, एक लाट में जो विनेगर है एक लाट में ट्रेड करिए, और एक लाट से ट्रेड करने वाले को कोई दिक्कत नहीं, किसी भी तरह की कोई भी इशू नहीं है। यहाँ तक कि उसका जो ईयर का जो है उसका चार्जेस है ना, वही उसका बहुत ज़्यादा बच जाता है, ठीक है गाइस। तो यही बताना था मुझे। Okay, thank you so much.